भारत में पहली बार मिडिल ईस्ट के एक मुस्लिम देश के नेता और प्रधानमंत्री Modi का रोड शो होगा।
अब देखें, ये है narendra modi की क्रेडिबिलिटी,
लेकिन सवाल ये कि अरब दुनिया के फैसले मुस्लिम उम्मा को कहाँ ले जाएंगे?
ये है narendra modi का लिंक कि उसने MBZ को बुला लिया।
यूएई के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान और narendra modi दोनों मिलकर अहमदाबाद में एक रोड शो करेंगे।
जो वहां पे मेन गेस्ट है वो कौन है? वो यूएई के प्रेसिडेंट मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान है,
अरबी अपने घर में मंदिर खोल रहे हैं और अरबियों के सारे बिजनेस पे बड़ी बड़ी पोजीशंस पे इंडियन बैठे हैं।
जिनके साथ प्राइम मिनिस्टर Modi ने एक स्पेशल बॉन्ड, एक रिलेशनशिप बनाया, एक ताल्लुक बनाया, दोस्ती बनाई।
लेकिन सर इसके पीछे भी तो आखिर कोई, बिल्कुल आप सही दुरुस्त कह रहे हैं। अभी जब gujrat summit हो रहा है तो शेख ज़ैद अल नाहयान साहब आ रहे हैं, वो कौन है? यूएई के हैं ना।
पाकिस्तान इस्लामी दुनिया की वाहिद एटमी ताकत है।
gujrat summit है, आपको पता है कि इसमें अभी समिट हुई नहीं है, लेकिन 86 बिलियन डॉलर के एग्रीमेंट हो गए।
अपने मुहावरे देखो, भूख नंग के हवाले से शर्मनाक हैं।
इंडिया और यूएई जो हैं उन्होंने पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर राजस्थान में डेजर्ट साइक्लोन के नाम से एक मिलिट्री एक्सरसाइज की है।
बयान इशू कर दिया है और वो बयान ये है कि हम यूएई की तकलीद नहीं करें।
शायद पहले ऐसा किसी ने सोचा भी ना होगा कि यार इस तरह के ताल्लुकात भी हो सकते हैं।
और आपको पता है मैं कॉन्टीन्यूसली उसके बारे में बात करता रहा हूँ और अभी भी कर रहा हूँ कि इंडिया कितना स्मार्टली मिडल ईस्ट के करीब हो गया। मैं हर रोज़ मैं चाहता हूँ कि हर रोज़ पाकिस्तान की यूथ, हर रोज़ पाकिस्तान के बच्चे एक ऐसी अच्छी खबर की तलाश में है जो पाकिस्तान के लिए हो। अगर इंडिया के लिए फॉर एग्जांपल दुनिया ये लिख रही है कि भाई उनका जो स्पेस का कंपटीशन है वो, वो जापान के साथ है, और जापान जो है आप देखें ना, और उधर जो इन्वेस्टमेंट आ रही है उसमें check ambassador, president, prime minister आ रहा है, उसमें यूएई के प्रेसिडेंट आ रहे हैं। अब देखें, ये है narendra modi की क्रेडिबिलिटी, ये है narendra modi का लिंक कि उसने MBZ को बुला लिया। उन्होंने कहा आ जाओ भाई ना भी ਤੁਹਾਨੂੰ गुजरात दी। अब उनको पता है, हो सकता है वो कोई MBZ को कोई छोटा मोटा शिकार शकूर भी कराएं, को आप आ जाने थे इतने तितर बटेर तो खुआइए, ठीक है ना जी, तितर बटेर, क्योंकि ये जो बहुत सारे जो अरब लीडर्स हैं ये पाकिस्तान में आते हैं होबरा बर्ड के शिकार खेलने के लिए। इसको I think मुझे उर्दू में नहीं पता इसको क्या कहते हैं, बट, uh, बहुत सारे वो लोग आते हैं रहीम यार खान में पाकिस्तान में, दैट जिसका जो बॉर्डर है adjacent to I think India as well, या I think Rajasthan या इसके गुजरात के, I think if I am not wrong.
अच्छा डॉक्टर साहब, थोड़ा सा इकोनॉमी की तरफ आते हैं। 86 बिलियन डॉलर का गुजरात जो समिट हो रहा है, बहुत बड़ी चीज़ है। हो सकता है कि इंडिया कहे कि यार हमारी इकोनॉमी से बहुत बड़ी है, 86 is a small number, but फिर भी अगर किसी के हवाले से भी इकोनॉमी से बात की जाए तो एक काफ़ी ह्यूज नंबर है। हमारी इकोनॉमी के हवाले से तो बहुत बड़ा ही, बहुत एक्स्ट्रा जिसे कहते हैं एक्स्ट्रा लार्ज नंबर कह सकते हैं वो है। लेकिन एक शेख ज़ैद साहब का एज ए चीफ गेस्ट आना इसमें क्या कहेंगे, क्योंकि हम अक्सर सुनते हैं कि बड़ा एक क्लोज बाउंडनेस है narendra modi साहब एंड शेख ज़ैद अल नाहयान साहब के दरमियान, मोहम्मद बिन सलमान और narendra modi साहब के दरमियान बड़ी मतलब जिसे कहते हैं ना कि शायद पहले ऐसा किसी ने सोचा भी ना होगा कि यार इस तरह के ताल्लुकात भी हो सकते हैं, इतने क्लोज हो सकते हैं आपस में ये लोग।
But the question is कि Modi साहब के कहने पे वो आ गए, उन्होंने gujrat summit को उठा लिया कि एक सूबे की स्टेट की एक स्टेट की इन्वेस्टमेंट समिट है, मुल्कों के वज़ीर आज़म बुला लिए हैं। लेकिन इन रियलिटी वो मुल्कों के वज़ीर आज़म इसलिए आ रहे हैं कि बहुत सारी सैकड़ों हज़ारों कंपनियां आ रही हैं। इंडिया और यूएई जो हैं उन्होंने पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर राजस्थान में डेजर्ट साइक्लोन के नाम से एक मिलिट्री एक्सरसाइज की है, ठीक है जी। और यूएई की जो लैंड फोर्सेस हैं, कोई पैंतालीस से एक लोग थे, उन्होंने जो जिसे वो कहते हैं कि एक आ, उसके ट्रूप्स थे यूएई के लैंड फोर्सेस के, और कहा जाता है कि ये एक जॉइंट पिक्चर भी रिलीज़ की गई थी यूएई की और आ, आ, इंडियन फोर्सेस की। बहरहाल मैं वो एक एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, बहरहाल इसको इग्नोर करने वाली बात नहीं है। अगर आप ये देखें कि यूएई और इंडिया के जॉइंट जो मिलिट्री एक्सरसाइज डेजर्ट साइक्लोन है, ये अभी दो से पंद्रह जनवरी तक दरमियान हो रही है, और आप लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग देखें क्या है। और आपको पता है मैं कॉन्टीन्यूसली उसके बारे में बात करता रहा हूँ और अभी भी कर रहा हूँ कि इंडिया कितना स्मार्टली मिडल ईस्ट के करीब हो गया, और हम जाते रहे हर पाँच साल बाद, हर तीन साल। पहले हम पाँच साल बाद जाते थे मिडल ईस्टर्न दोस्तों के पास और कहते थे साढ़े हालात बड़े ख़राब ने, पिछली हुकूमत कुछ नहीं छोड़ के गई, दो तीन अरब डॉलर हमारे बैंक अकाउंट में डालें। फिर अब हमने हर साल जाना शुरू कर दिया।
मतलब हम आपने बात भी की बड़ी अच्छी की कि यार नफरत क्यों हिंदू से या हिंदुइज्म से या फिर इंडिया से क्यों भाई, बाकी दुनिया में क्यों नहीं है? वहां पे भी 57 हमारे अलावा भी है ना, उसमें भी काफी बड़ी तादाद रहती है लोगों की। लेकिन ऐसे आना, थोड़ा सा इसके हवाले से बताएं कि 86 बिलियन डॉलर का एमओयूज और ये सारी चीजें।
86 बिलियन अभी तक हुए हैं, 10 से 12 जनवरी को ये समिट हो रहा है, तो अभी तो और होंगे, ये तो बस इनिशिएशन में है, तो ये हो चुके हैं, तो अभी और भी होंगे।
जी बिल्कुल स्टार्टिंग है।
देखिए इसको ये समझिए, शेख अल नहयान जायद साहब जो है, मैं उनका बहुत बड़ा फैन हूँ, बड़े विजनरी आदमी है, ठीक है ना।
सही।
He is a very progressive man and he is a visionary man and so is mister Mohammed bin Salman, ठीक है ना।
exactly, एग्जैक्टली सही कह रहे
उनके जितना वो जिस परिस्थिति में he is a real leader, जिस परिस्थिति में वो काम कर रहे हैं, he is like a tongue working among the teeth, समझ रहे हैं ना। उस आदमी ने क्या नहीं किया है अभी तक जो एक प्रोग्रेसिव समाज को करने, ही इज डिलीवरिंग।
हम्म।
उन्होंने कहा था मोहम्मद बिन सलमान साहब ने, मैं पांच साल में यूरोप बनाऊंगा, अगर ये सब नहीं होता वो बना देते। उन्होंने तबलीगी जमात को बैन कर दिया, लड़कियों के लिए उन्होंने ड्राइविंग खोल दी, सिनेमा हॉल खोलना,
पोर्ट्स वगैरह सब खोल दिए।
तो दैट मैन हैज विजन।